तो अगर हम यार इसकी डिमांड की बात करें तो एवरी ऑर्गेनाइजेशन जो जितनी भी यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन है उसमें कुछ ना कुछ पोजीशंस यहाँ पर नई नई निकलती हुई आ रही है। ये वो करियर है यार जिसमें तुम जो अभी डिमांड में आना स्टार्ट हो रहा है बहुत ज़्यादा, क्योंकि यार तुम जैसा जानते हो यार काफ़ी जैसे इंटरनेट यूजर्स बढ़ रहे हैं। So hey guys, my name is Tushar Badeewal and you watching Tushar Badeewal YouTube channel. बगैर देरी करे आ जाते हैं यार। सबसे पहले हम बात करते हैं यार cyber security career के बारे में, थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यार cyber security में अगर तुम्हें करियर बनाना है तो प्रॉपर एक तुम्हारे पास ट्रेनिंग प्लस एक सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। कॉलेज डिग्री तो होनी चाहिए प्लस सर्टिफिकेट वगैरह ये भी होने चाहिए। जो यार काफ़ी दूसरी हमारी कंट्रीज हैं जैसे यूएस वगैरह, यहाँ पे वहाँ पर क्या होता है यार कि जो आपकी कॉलेज डिग्री है वो इतनी मैटर नहीं करती, आपके पास प्रॉपर एक cyber security की ट्रेनिंग प्लस सर्टिफिकेट है तो आप, क्योंकि 43% लगभग ऐसे प्रोफेशनल्स जो होते हैं वो विदाउट कॉलेज डिग्री वाले हैं, ठीक है। बट यार इंडिया में क्या सीन है, अगर आपके पास एक ग्रेजुएशन और बैचलर्स की डिग्री होगी तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। अगर आप इंडिया में देख रहे हो अपना करियर cyber security में तो it's good to have graduation degree at least. अब वो ग्रेजुएशन कोई सी भी हो सकती है, मैं तीन ही, ज़रूरी नहीं है इसमें बीटेक वाले ही बीटेक की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। आपके पास it's good to have a BCA degree, BSc IT, BSc computer science, ठीक है। IT field से रिलेटेड अगर आपके पास डिग्री है तो भी आपका काम हो रहा होगा। बीटेक में तो हो ही रहा होगा, पर मैं बता रहा हूँ BCA, BSc IT, BSc computer science में भी आपका काम हो रहा होगा। तो अगर हम यार इसकी डिमांड की बात करें तो एवरी ऑर्गेनाइजेशन जो जितनी भी यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन है उसमें कुछ ना कुछ पोजीशंस यहाँ पर नई नई निकलती हुई आ रही है। ये वो करियर है यार जिसमें तुम जो अभी डिमांड में आना स्टार्ट हो रहा है बहुत ज़्यादा, क्योंकि यार तुम जैसा जानते हो यार काफ़ी जैसे इंटरनेट यूजर्स बढ़ रहे हैं, हैकर्स काफ़ी सारे आ रहे हैं, तो जो cyber security professionals की जो Jobs जो आ रही हैं वो भी बढ़ती जा रही हैं, ज़रूरत ऑर्गेनाइजेशन में आ रही है और उस ज़रूरत को पूरा करने वाले लोग उतने स्किल्ड अभी नहीं है इंडिया में। तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है यार, जो भी मतलब जिसका भी इंटरेस्ट है यार cyber security में तो तुम इसमें जा सकते हो। Because India में स्पेशली मैं बात करूँ यार, इंडिया में जिस लेवल के अटैक्स होते हैं उस लेवल के स्किल्ड cyber security के प्रोफेशनल्स नहीं हैं, बहुत कम हैं, ठीक है। तो अभी काफ़ी डिमांड है इसमें, ठीक है। तो इसमें ये हो सकता है यार कि एक वो बात होती है कि मुंह मांगी रकम हमें मिल रही होगी अगर हम स्किल्ड हैं तो, तो वही चीज़ है यार यहाँ पर तुम इस डोमेन में अगर तुमने पाँच साल, चार पाँच साल का एक एक्सपीरियंस दे दिया और काफ़ी हाईली स्किल्ड तुम हो तो यार तुम्हारे लिए काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ अपने आप आएंगी। ये उस तरीके का डोमेन है, बट इसमें काफ़ी आपको प्रैक्टिस, लर्निंग सब चीज़ें करनी होंगी यार। अब बात कर लेते हैं यार skills required to choose a career in cyber security, ठीक है। तो इस पर अगर हम यार बात करें तो यार सबसे पहले तुम्हारे पास एक कॉलेज की डिग्री होनी चाहिए, बैचलर्स डिग्री। स्पेसिफिकली यार इंडिया में क्या है यार, कॉलेज डिग्री एटलीस्ट आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, BCA, BSc IT, BSc computer science, BTech भी, ठीक है। तो एटलीस्ट आपके पास बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए यार, ग्रेजुएशन की डिग्री। उसके प्लस आपके पास cyber security की ट्रेनिंग एंड सर्टिफिकेट होनी चाहिए। प्रॉपरली आपने एक cyber security डोमेन में कुछ ट्रेनिंग करी हो, कुछ सर्टिफिकेट्स आपके पास होने चाहिए, ठीक है। कुछ एंट्री लेवल जॉब पोस्ट में आप जा सकते हो, उसके लिए दो एंट्री लेवल की एक पोजीशन होती है, उसको मैं इसी वीडियो में नेक्स्ट पार्ट जो हमारा जॉब पोस्ट उसमें मैं समझा रहा हूँ।
अगर हम बात करें यार कुछ सॉफ्ट Skills की, एक और चीज़, उससे पहले यार जो भी टेक्निकल Skills चाहिए होंगी आपको, उसके लिए मैं एक नेक्स्ट वीडियो आ रहा होगा यार cyber security पे, उस वीडियो में मैं आपको कुछ फ्री resources भी बताऊंगा और कुछ मतलब ऐसे मेथड्स पेड भी बताऊंगा कि कहाँ से आप इन चीज़ cyber security की ट्रेनिंग ले सकते हो, सर्टिफिकेट ले सकते हो, और कुछ फ्री कुछ फ्री मेथड्स भी मैं यहाँ पर एक नेक्स्ट वीडियो में बनाने वाला हूँ। So make sure you subscribe this channel, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यार, आपको कुछ सॉफ्ट Skills भी चाहिए होती हैं यार अगर आपको cyber security में अपना करियर बनाना होता है तो। तो सबसे पहले तो यार आपके पास एक होना चाहिए क्विक लर्नर। आपको जल्दी जल्दी यार यहाँ पर चीज़ें सीखना आनी चाहिए, क्योंकि ये जो डोमेन है यार ये कोई ऐसा नहीं कि इसका फिक्स्ड एक स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसमें आपको डीप डाइव करना पड़ेगा, एक स्विम की तरह आपको यूँ डीप डाइव करना पड़ेगा और चीज़ों को उखाड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो फटाफट से आपको चीज़ें सीखनी है और ज़्यादा से ज़्यादा डीप डाइव आपको यहाँ पर करना पड़ेगा। ऐसा कोई स्ट्रक्चर्ड नहीं है कि यार यही बस इतना कर लिया तो तुम cyber security के एक्सपर्ट हो, ठीक है। इसमें आपको डीप डाइव करना पड़ेगा, जैसे जैसे आप काम करोगे वैसे वैसे आप यार सीखते चले जाओगे। उसके अलावा अगर यार हम बात करें तो आपको एक एवेंजर होना चाहिए। एवेंजर से मतलब क्या है मेरा यार, एवेंजर मतलब एक वो आ, लड़ने की क्षमता आप में होनी चाहिए, एक सुपर हीरो आप होने चाहिए, ठीक है। ये सॉफ्ट Skills की मैं बात कर रहा हूँ। तो मतलब कभी भी कुछ प्रॉब्लम हो तो आप जाकर बचा रहे होते हो भाई, अपनी कंपनी को बचा रहे होते हो, ठीक है। उस तरीके का आपका एक रोल होता है। अगर एक और मैं तीसरी सॉफ्ट स्किल की बात करूँ तो वो है यार प्रॉब्लम सॉल्विंग Skills, क्योंकि काफ़ी सारे अटैक्स होते हैं तो आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना पड़ता है। कोड भी काफ़ी बार काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड कोड हो जाता है हमारा, तो उस कोड को आपको एक वेल डॉक्यूमेंटेड तरीके से लिखना पड़ता है। तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं यार, तो प्रॉब्लम सॉल्विंग भी आप में एक सॉफ्ट स्किल यहाँ पर होनी चाहिए। तो हमारी चौथी सॉफ्ट स्किल की बात करते हैं यार, वो है एंथुसियास्ट। आपके अंदर एक यार एंथुसियाज्म होना चाहिए, एक सीखने की चाह होनी चाहिए, एक पैशन होना चाहिए आपको यार cyber security के डोमेन में जाने का, तभी यार आप इसमें सक्सेसफुल हो सकते हो। एक वो मोटिवेशन आपके पास होना चाहिए यार, और आ, मतलब आप बहुत एक्साइटेड होने चाहिए प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में, और जो भी आपको दिक्कतें आ रही, कंपनी को जो भी दिक्कतें आ रही है उसको आप फटाफट से सॉल्व कर रहे हो, तो आप एक एंथुसियास्ट होने चाहिए। एक एंथुसियास्ट की स्किल भी यहाँ पर ज़रूरी है यार, इन अगर आप देख रहे हो कि मेरे को cyber security में अपना करियर बनाना है तो। उसके अलावा हमारी लास्ट सॉफ्ट स्किल की यार बात करें वो है यार यहाँ पर टीचर, ठीक है। आपको टीचर का रोल, जो एक टीचर का रोल होता है यार, जो वो पढ़ाता है उस हिसाब से आपको पढ़ना पड़ेगा। जिस भी ऑर्गेनाइजेशन में आप काम कर रहे हो यार, उसमें ऐसा करना पड़ेगा आपको कि आप एज अ टीचर, टीचर से अगर मैं बात करूँ तो अभी Job Roles में मैं बात करूँगा, जॉब पोस्ट में एक कंसल्टेंट की एक जॉब होती है, ठीक है। वो कंसल्टेंट की जॉब आपको निभानी पड़ेगी अच्छे से यार। उसमें क्या होता है, पहले तो आप खुद समझो क्या फैक्ट आ रहा है। अगर आप किसी कंसल्टेंट हो, ठीक है, तो बाकी जो टीम मेंबर्स है वो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं कि आप पहले कोई चीज़ सीखो, फिर उन्हें समझाओ और अपने आप ऐसा डिवाइड करो टास्क, और आप सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हो एज अ कंसल्टेंट। आपको एक as a teacher soft skill अपने टीम मेंबर्स को समझाना पड़ेगा कि हमारे यहाँ पर इस सिक्योरिटी में, हमारे सिस्टम में ये लूप होल्स है और इनको तुम्हें सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये एक सॉफ्ट स्किल भी यार आपके पास होनी चाहिए in order to make a career in cyber security. तो अब हम बात कर लेते हैं यार job roles of a cyber security professional. तो यार यहाँ पर सात तरह के मेजर रोल्स होते हैं जिसको मैं अभी वन बाय वन आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ इन डेप्थ में, क्या रोल्स होते हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्या काम करते हैं वो। उसमें यार ये सात यार होते हैं, इसमें सीनियर लेवल के भी हैं, मिड लेवल के भी, एंट्री लेवल के। तो एंट्री लेवल के यार यहाँ पर दो रोल होते हैं जो कि मैं आपको बताऊँ, वो होता है सिक्स्थ और सेवन्थ नंबर का जो होगा वो एंट्री लेवल का है, तो वो मैं अभी आपको बताऊंगा। इन सात में से जो सिक्स्थ सेवन्थ पे है वो है एंट्री लेवल वाली Jobs, ठीक है। उसके बाद में यार वन बाय हम देखते हैं यार इसको। उसके बाद में कुछ अदर रोल्स भी मैं आपको बता दूंगा जो इन सात के अलावा कुछ अदर रोल्स हैं, उसके बारे में भी हम यार एक बार नाम नाम उनके भी डिस्कस कर लेंगे। तो अब आ जाते हैं यार हमारे वो है यार सिक्योरिटी आर्किटेक्ट। सिक्योरिटी आर्किटेक्ट में सबसे पहले तो आपको इसमें प्रॉपर एक सर्टिफिकेट प्लस ट्रेनिंग चाहिए है, वो मैंडेटरी होती है यार इसमें। उसके अलावा इसका जो काम होता है वो एक और चीज़ ये है, ये यहाँ पर एक एडो मतलब सीनियर लेवल की जॉब पोस्ट है यार ये, ठीक है। आर्किटेक्ट वाली जितनी भी आर्किटेक्ट की होती है वो मेजरली सीनियर लेवल की ही होती है। सिक्योरिटी आर्किटेक्ट एक सीनियर लेवल की पोजीशन है। उसके अलावा इसका काम क्या होता है तो वो होता है यार सबसे पहले प्लानिंग, फिर इम्प्लीमेंटेशन, उसके बाद में टेस्टिंग। किसका, किस चीज़ की, वो है यार एक पूरा सिक्योरिटी सिस्टम जो बनाया जाता है उसकी प्लानिंग, इम्प्लीमेंटेशन और टेस्टिंग, सारा काम ये देखता है। हमारा सेकंड जो निकल के आता है यार वो है सिक्योरिटी कंसल्टेंट, ठीक है। सिक्योरिटी कंसल्टेंट भी एक कह सकते हो आप एक मिड लेवल करियर या फिर एक सीनियर लेवल की पोजीशन होती है यार ये, ठीक है। इसमें भी क्या होता है, आपको गाइडेंस देना होता है। आपकी एक, आप क्या करते हो यार, आपकी जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, एक वो जो मैंने अभी यार एक सॉफ्ट स्किल में भी बात करी थी, एक टीचर वाला रोल आपको प्ले करना पड़ता है, वैसे ही आपको एक टीचर लेवल वाला Job Role अदा करना पड़ता है। आपको एज अ टीचर आपको पूरी अपनी टीम को यार यहाँ पर सारी चीज़ें समझानी पड़ती है, सिक्योरिटी से रिलेटेड बेस्ट सोल्यूशन प्रोवाइड करना चाहिए। अच्छा ये दिक्कत आ रही है तो ये इसका सोल्यूशन है, इसको ऐसे कर। तो ये सारी चीज़ें मतलब एक सलाहकार, एक जो सलाह देता है वो होता है यार कंसल्टेंट, और वही इसका रोल होता है। तो हमारा जो तीसरे जो Job Role है यार वो है यार पेनिट्रेशन टेस्टर, ठीक है। ये क्या है, इसको यार हम एथिकल हैकर भी बोलते हैं, ठीक है। पेनिट्रेशन टेस्टर तुमने नाम सुना होगा, एथिकल हैकर, तो दोनों एक ही चीज़ है। तो इसका काम क्या होता है यार कि जितने भी लूप होल्स होते हैं हमारे सिक्योरिटी सिस्टम में, ठीक है, उसको आइडेंटिफाई करना, ठीक है, वो सारा काम यार इसका होता है, उसको ठीक करना, जो भी चीज़ें होती हैं यार एक बेसिकली यार साइबर अटैक से चीज़ों को रोकता है, तो वो काम होता है एक एथिकल हैकर और पेनिट्रेशन टेस्टर दोनों ही इनको, इसका नाम एथिकल हैकर भी है और इसको ऐसे पेनिट्रेशन टेस्टर भी बोलते हैं। तो हमारा चौथा Job Role है यार चीफ इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ऑफिसर, जिसको हम सी I S O भी शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। इसका ये क्या होता है, पहली चीज़ तो इसके पास काफ़ी सारी पावर्स होती हैं। दूसरी चीज़ यार यहाँ पर ये जो होता है इस, इसके लिए आपको प्रॉपर ट्रेनिंग और सर्टिफिकेट ज़रूरी होता है इस Job Role के लिए भी। उसके अलावा यार ये भी एक एडवांस लेवल की जॉब है जो आपको एक एक्सपीरियंस के बाद आती है, at least five years experience, three four four years, four plus experience, ठीक है। एक सीनियर लेवल की, कहने का मतलब एक सीनियर लेवल की यार ये पोजीशन है। ये क्या इसका Job Role होता है, ये हैंडल करता है यार हमारे जितने भी सिक्योरिटी इंजीनियर, सिक्योरिटी ऑफिसर्स जो हमारे होते हैं, उस, उस, उस टीम को ये पूरा मैनेज कर रहा होता है यार। ये बहुत एक पावरफुल पोजीशन होती है एक, अगर आप इसको क्रैक कर लेते हो इस कंपनी में तो ये एक तरह से बहुत एक पावरफुल पोजीशन होती है, सारा कंट्रोल इसके पास होता है और ये बहुत एक हाई पेइंग Job Role भी है, ठीक है। इसमें आपको पैसा भी भर भर के मिलेगा क्योंकि ये काफ़ी एक पावरफुल पोजीशन है और इसमें आपके पास कंट्रोल भी होता है, प्लस इसमें पैसा भी आपको सैलरी भी ज़्यादा मिल रही होती है। पांचवा होता है यार हमारा क्रिप्टोग्राफर। क्रिप्टोग्राफर क्या का काम क्या होता है यार, सबसे पहले उस पर बात कर लेते हैं। तो क्रिप्टोग्राफ, क्रिप्टोग्राफर ऐसा कोड लिखता है जो कि हैकर्स जो है वो क्रैक ना कर पाए, ठीक है। ये इस तरीके से कोड लिखा होता है। तो एक कोड लिखने की एक तरीका, ठीक है, वो क्रिप्टोग्राफर का काम होता है यार। वो इस तरीके से कोड को लिखता है कि जो हैकर्स होते हैं उनको वो समझ में ना आए, ठीक है। इस तरीके का काम यार क्रिप्टोग्राफर कर रहा होता है। जो भी यार इन शॉर्ट अगर आप एक कोडिंग लवर्स हो, आपको कोड लिखने में बहुत मज़ा आता है, cyber security के करियर में ये Job Role यार आपके लिए ही बनी है। अगर आपको कोडिंग में बहुत, फॉर कोडिंग लवर्स के लिए यहाँ पर यह है यार क्रिप्टोग्राफर की जॉब। अगर हम बात करें तो ये किस लेवल की जॉब है, तो ये मिड लेवल की जॉब है। ये ना ही एक एंट्री लेवल की जॉब है, ना ही एक एडवांस लेवल की जॉब है, ये मिड करियर, मिड लेवल की यहाँ पर ये जॉब है। तो यार हमारा सिक्स्थ रोल की बात करता हूँ, वो है यार सिक्योरिटी एनालिस्ट। ये यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये एक एंट्री लेवल की जॉब है। सिक्योरिटी एनालिस्ट एक एंट्री लेवल की जॉब है। डेटा को जो भी हमारा सिक्योरिटी सिस्टम में डेटा होता है उसको आपको एनालिसिस करना पड़ता है। इस तरीके का आप काम कर रहे होते हो। जो भी यार स्टूडेंट इंस्पायर्ड या aspire to become a cyber security में जाना चाहते हैं, जो aspire to become a cyber security profession, ये उनके लिए यार एक एंट्री लेवल की जॉब होती है। सातवें नंबर की यहाँ पर यार जॉब पोजीशन है, वो है यार यहाँ पर security engineer, responsible for rebuilding the security system of the organisation. जितना भी हमारा यार सिस्टम होता है उसको रीबिल्ड करते हैं यार, जो भी सिक्योरिटी इंजीनियर होता है वो उसको पूरा रीबिल्ड कर रहा होता है। तो ये यहाँ पर इसका एक रोल होता है। ये भी यार एक एंट्री लेवल की जॉब है। अगर आप एक आप एक aspire to become a cyber security professional, तो इस डोमेन में आप जा सकते हो, इस Job Role को आप परस्यू कर सकते हो। और ये एक एंट्री लेवल cyber security में एंट्री लेवल की जॉब होती है। ये और एनालिस्ट वाली दोनों यहाँ पर एंट्री लेवल की जॉब होती है। मैंने यार यहाँ पर आपको मेजर जो सात कैटेगरी के रोल्स होते हैं इसके बारे में आपको बता दिया यार। अब मैं बात करूँगा कुछ अदर Job Roles, जो भी काफ़ी सारी कंपनीज होती है उसमें कुछ अदर Job Roles भी यहाँ पर होते हैं, तो उसको एक बार हम वन बाय वन देख लेते हैं कि अदर Job Roles क्या हैं। उसमें सबसे पहला है यार यहाँ पर सिक्योरिटी ऑडिटर, ठीक है, उसके बाद में सिक्योरिटी डायरेक्टर, तीसरे नंबर का है यार सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर, चौथा नंबर का है यार इंसिडेंट रेस्पॉन्डर, फिफ्थ पे यार सिक्योरिटी स्पेशलिस्ट, और हमारा लास्ट सिक्स्थ है यार source course source code auditor, ठीक है। तो यहाँ पर ये कुछ अदर Job Roles हैं जो कि यार कंपनीज यहाँ पर प्रोवाइड करती हैं। तो आप फटाफट से आ जाते हैं इस वीडियो के Conclusion पे। तो ये वीडियो यार काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस वजह से मैं कुछ और टॉपिक्स, कुछ और चीज़ें यहाँ पर cyber security से रिलेटेड रह गई हैं उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर कर रहा हूँ। प्लस एक स्पेशल वीडियो आ रहा होगा यार जिसमें मैं आपको कुछ फ्री resources और आप कैसे जो टेक्निकल Skills होती हैं यार cyber security के लिए आपको कैसे आप फ्री में सीख सकते हो ऑनलाइन, वो भी मैं बता रहा हूँ। और काफ़ी कुछ एक BCMC का कैसे इस इंडस्ट्री में घुस सकता है उसके बारे में भी एक नेक्स्ट वीडियो में मैं कवर कर रहा हूँ। फिलहाल मैंने ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर पूरा नहीं देखा तो एक बार इस वीडियो को पूरा देख लो, क्योंकि इसमें मैंने तुम्हें सब चीज़ बताई है कि कौन कौन सी मिड लेवल की पोजीशन होती है, एंट्री लेवल की कौन सी जॉब होती है और सीनियर लेवल पे तुम्हें कौन सी जॉब मिलती है, किस चीज़ में ग्रेजुएशन वगैरह वो सब चीज़ें कैसा है, क्या scope है यार यहाँ पर cyber security का, सब चीज़ मैंने इन डिमांड में बताई है। सैलरी वाइज भी मैंने यहाँ पर बता दिया कि सैलरी भी आपको काफ़ी किस में कितनी ज़्यादा, किस में सैलरी ज़्यादा मिलती है, वो सब चीज़ें भी यार बताई हैं। उसके अलावा कुछ अदर Job Roles हैं जिसके बारे में मैंने यहाँ पर इस वीडियो में यार डिस्कस किया है। सो तब तक के लिए चलते हैं यार, this is Tushar Badeewal signing off.